Welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बेबी शूज़ का वीडियो शेयर कर रही हूँ, जिसको मैंने बनाया है ब्लैक कलर का बॉर्डर देकर और रेड कलर से शूज़ बनाया है। बहुत सिंपल और इजी तरीके से मैं आप लोगों को बनाकर दिखाऊँगी। इसे मैंने सिक्स मंथ की बेबी के लिए बनाकर तैयार किया है। आप लोग किसी भी साइज़ का बना सकते हैं। वीडियो में मैं सभी साइज़ के बारे में बता दूँगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसे बनाकर आप लोगों को दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पर देखिए जो क्रोशिया नंबर लिया है, नौ नंबर का क्रोशिया का यूज़ किया है और फोर प्लाई की रेड कलर की उनसे मैं आप लोगों को बता रही हूँ। कलर कोई भी आप लोग अपनी मर्ज़ी का रख सकते हैं। तो पहले हम लोगों को देखिए फिंगर में इस तरीके से फोल्ड करने के बाद राउंड घुमाते हुए नॉट लगा लेना है। उसके बाद चेन बनाएँगे। चार बार चेन बनाने के बाद लास्ट वाले चेन में डालेंगे ऐसे क्रोशिया को और नीचे से फंदा निकाल कर इसको एक राउंड सर्कल बना लेंगे सिंगल क्रोशिया करते हुए। तो देखिए ये एक छोटा सा राउंड सर्कल बन चुका है। उसके बाद हम लोगों को दो चेन बनाना है और इसमें देखिए क्या करेंगे, डबल क्रोशिया नहीं बनाएँगे, तीन फंदे को एक साथ में इस तरीके से बंद करेंगे, हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे। क्योंकि अगर हम लोग इसमें डबल क्रोशिया का प्रोजेक्ट बनाएँगे तो हम लोगों का जो शूज़ है वो लूज़ बनकर तैयार होगा, टाइट नहीं बनेगा। तो इसलिए तीन फंदे को एक साथ में ही बंद कर देना है। इसे हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए ऐसे नीचे से क्रोशिया को बीच में डालेंगे और तीन फंदा रहेगा, तीनों को एक साथ में बंद कर देंगे। तो इस राउंड सर्कल में बारह बार डबल क्रोशिया बना लेना है, हाफ डबल क्रोशिया बना लेना है। आप लोग किसी भी साइज़ का बना रहे हैं, चाहे आप लोग एक से डेढ़ साल बेबी के लिए बना रहे हैं तो भी आप लोगों को बारह बार ही बनाना है इस राउंड सर्कल में डबल क्रोशिया। तो यहाँ पर मेरा दस हो चुका है, दो और बना लूँगी। और जो हम लोगों ने शुरुआत में चेन बनाया था उसमें इस तरीके से क्रोशिया को डालेंगे और इसको स्लिप स्टिच करते हुए जॉइंट कर लेंगे। तो ये फर्स्ट हम लोगों का सर्कल कंप्लीट हो चुका है। फिर दो चेन बनाएंगे और ये जो देखिए अब बारह डबल क्रोशिया, हाफ डबल क्रोशिया है, उसको हम लोगों को चौबीस हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। तो सभी चेन में डालेंगे और दो दो बार सब में हम लोगों को बना लेना है हाफ डबल क्रोशिया। जैसे इसमें दो बनाया, अब इस नेक्स्ट वाले चेन में डालेंगे, उसमें भी दो बनाएंगे हाफ डबल क्रोशिया। तीन फंदा है तीनों में, देखिए तीन फंदा है, तीनों को एक साथ में बंद कर देना है। तो इसमें दो बनाया, सेकंड वाले चेन में दो बनाया, फिर थर्ड वाले चेन में डालेंगे, दो हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब पूरे राउंड सर्कल को ऐसे ही कंप्लीट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। फिर जो दो चेन बनाया था वहाँ पर स्लिप स्टिच कर कर ज्वाइंट कर देंगे। फिर से दो चेन बनाएंगे। थर्ड राउंड का शुरुआत हो रहा है। तो थर्ड राउंड में देखिए मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, सभी में जैसे चौबीस डबल क्रोशिया है तो चौबीस में मैं एक एक बना रही हूँ हाफ डबल क्रोशिया। अगर आप लोग बड़े साइज़ का बना रहे हैं तो फिर आप लोगों को क्या करना होगा, जैसे मैं एक में एक चेन में एक बना रही हूँ हाफ डबल क्रोशिया, आप लोगों को दूसरे वाले में दो हाफ डबल क्रोशिया बनाना होगा, तो आप लोगों का बड़े साइज़ का बनकर तैयार होगा। तो मैंने थर्ड राउंड को भी कंप्लीट कर लिया। फोर्थ राउंड में भी मैं यहाँ पर एक एक हाफ डबल क्रोशिया बना रही हूँ। बस मैंने दूसरे लाइन तक का बढ़ाया, चौबीस डबल क्रोशिया था, अब मैं चौबीस को कंटिन्यू करते हुए बना रही हूँ। अगर आप लोग बड़े साइज़ का बना रहे हैं तो थर्ड राउंड में आप लोगों को बढ़ाना होगा और फोर्थ राउंड में भी बढ़ाना होगा। जैसे फोर्थ राउंड में दो आप लोगों को हाफ डबल क्रोशिया बनाने के बाद तीसरे वाले में दो हाफ डबल क्रोशिया बना लीजिएगा, तो इससे आप लोगों का दो से ढाई साल की बेबी का बनकर तैयार हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर तीसरा राउंड भी कंप्लीट कर लिया है बनाकर। अब फिर दो चेन बनाएंगे और फर्स्ट वाले में चेन में डालेंगे एक हाफ डबल क्रोशिया, फिर दूसरे वाले में डालेंगे एक हाफ डबल क्रोशिया, फिर तीसरे वाले चेन में डालेंगे एक हाफ डबल क्रोशिया। ऐसे करते हुए फिर इस राउंड को भी कंप्लीट कर लेंगे। ऐसे हम लोगों को सात बार बनाना है, सात राउंड कंप्लीट करना है। उसके बाद फिर पीछे वाला एड़ी वाला पार्ट को कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर मेरा देखिए फोर रो चल रहा है, तो मैं बना लेती हूँ। यहाँ से नीचे से देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात मैंने रो कंप्लीट कर लिया है बनाते हुए। इसको भी ज्वाइंट कर लेंगे। अभी एड़ी वाला पार्ट को स्टार्ट करेंगे यहाँ से बनाना, तो स्लिप स्टिच कर कर ज्वाइंट कर लेंगे। उसके बाद फिर दो चेन बनाएंगे और फर्स्ट वाले चेन में डालेंगे, वैसे ही हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। अब पूरा पीछे तक हम लोगों को हाफ डबल क्रोशिया बनाना है, बस सामने वाला हम लोगों को पार्ट को छोड़ना है, तो वो मैं दिखाती हूँ। देखिए सभी चेन में डालेंगे और हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। आप लोग बड़े साइज़ का बना रहे हैं तो आप लोग आठ या नौ लाइन बनाने के बाद उसके बाद फिर इस तरीके से एड़ी वाला पार्ट सेम ही बनेगा जैसा मैं बता रही हूँ। तो देखिए पूरे राउंड में मैं बना लूँगी, बस यहाँ से दस हाफ डबल क्रोशिया छोड़ दूँगी, जो सामने वाला पार्ट है यहाँ से दस हाफ डबल क्रोशिया छोड़कर यहाँ तक मैं पूरे राउंड में बना लूँगी हाफ डबल क्रोशिया। तो मैं बनाकर फिर दिखाती हूँ। तो मैंने देखिए यहाँ तक बना लिया है, दस मैंने सामने की तरफ छोड़ा है, ये सामने वाला पार्ट है, ये वाला जो पीछे वाला पार्ट है अब उसको बनाएंगे। दो चेन बनाएंगे, जब भी हम लोगों को टर्न करना है दो चेन बनाना है और फर्स्ट वाले चेन में डालेंगे और यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और जो सामने वाला पार्ट छूटा है उसको वैसे ही छोड़ देना है, उसको हम लोगों को कुछ नहीं करना है। और ये इसको पीछे तक हम लोगों को ऐसे हाफ डबल क्रोशिया बनाना है और फिर से हम लोग जब टर्न करेंगे तो वैसे ही टर्न करना है। मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगी, तो यहाँ तक मैं बना लेती हूँ फिर दिखाती हूँ। तो मैंने देखिए यहाँ तक बना लिया है। लास्ट में वाली चेन में भी ऐसे ही डालना है और हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। तो दूसरा राउंड हम लोगों का कंप्लीट हो चुका है बनकर। तीसरा राउंड का शुरुआत करेंगे, फिर से दो चेन बनाएंगे दो चेन बनाने के बाद फर्स्ट वाले चेन में डालेंगे, हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर दूसरे वाले चेन में डालेंगे, हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर तीसरे वाले चेन में डालेंगे। ऐसे करते हुए थर्ड राउंड पूरा कंप्लीट करेंगे। फिर फोर रो फाइव रो ऐसे ही कंप्लीट करना है। जैसे हम लोगों ने सेवन नीचे तक बनाया था वैसे ही सेवन अब यहाँ तक बनाना है। तो मैंने देखिए यहाँ पर थर्ड रो कंप्लीट हो गया, फोर रो का शुरुआत किया है मैंने। फिर से यहाँ पर दो चेन बनाने के बाद सभी चेन में ऐसे कर कर हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। बहुत इजी है बनाना। वीडियो को आप लोग ध्यान से देखेंगे, वीडियो को फॉलो करते हुए बनाएंगे। सेम साइज़ का आप लोगों का बनकर तैयार होगा। बहुत प्यारा लगता है देखने में, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो मैं यहाँ तक बना लेती हूँ और फिर तीन और बनाकर सेवन मैं ले लाइन कंप्लीट कर लेती हूँ। उसके बाद फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर सेवन लाइन कंप्लीट कर लिया है। जैसा हम लोगों ने नीचे में सेवन बनाया था, यहाँ पर भी ऊपर की तरफ भी सेवन बना लिया है। अब इसको जॉइंट किस तरीके से करेंगे, लास्ट वाले चेन में भी हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। अगर आप लोग चाहें सुई धागे से भी सिल सकते हैं। मैं इसको क्रोशिया से सिल कर दिखा रही हूँ। इसको पीछे की तरफ इस तरीके से करेंगे और दोनों पार्ट को एक साथ में पकड़ना है और इसको देखिए इस तरीके से स्लिप स्टिच बनाएंगे। दोनों को इस तरीके से साथ में पकड़ेंगे और ये इसका फर्स्ट वाला चेन और ये दूसरे वाले का फर्स्ट वाला चेन को ऐसे स्लिप स्टिच बनाएंगे। दोनों को ऐसे करते हुए इससे हम लोगों का क्रोशिया से ही स्टिच हो जाता है, सुई धागे का ज़रूरत नहीं पड़ता है। अगर आप लोग चाहें तो सुई धागे से भी सिल सकते हैं, वो आप लोगों की अपनी मर्ज़ी है, पर इजी तरीका यही है। तो देखिए इस तरीके से जॉइंट से जॉइंट मिलाते हुए इसको पूरा एड़ी वाले पार्ट को सिल लेना है। तो जो मैंने शूज़ बनाया है बड़े साइज़ का बनाया है, सिक्स मंथ से लेकर आठ महीने की बेबी के लिए। तो मैं क्या कर रही हूँ कि मेरा थोड़ा सा बड़े साइज़ का बना था तो बॉर्डर में मैं इसको सेप दूंगी। तो देखिए मैंने यहाँ से धागे को कट कर कर खींच दिया है तो ये नॉट लग गया। अगर आप लोग इस नौ महीने की बेबी के लिए बनाना चाहते हैं तो देखिए ये बड़े साइज़ का बना है, बॉर्डर में आप लोगों को चेंजेस नहीं करना है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा मेरे बड़े साइज़ का बना था तो मैं बॉर्डर में चेंज कर रही हूँ। क्या चेंज कर रही हूँ वो मैं अभी आप लोगों को बता रही हूँ। तो देखिए मैं बॉर्डर ब्लैक कलर का बना रही हूँ। तो ब्लैक कलर के ऊन को हम लोगों को सबसे पहले फिंगर में फोल्ड कर लेना है, इसमें नॉट लगा लेना है। नॉट लगाने के बाद में देखिए यहाँ पर पीछे की तरफ से स्टार्ट करेंगे। स्लिप स्टिच कर कर ब्लैक कलर को ज्वाइंट करके एक चेन बना लेंगे। अब यहाँ पर देखिए मैं इसके बीच में ज्वाइंट दे रही हूँ। यहाँ पर जो दो डबल क्रोशिया का बीच वाला पार्ट है, एक एक पार्ट को छोड़कर मैं दूसरे वाले में कर रही हूँ। तो इससे क्या होगा कि मेरा जो राउंड है वो कम हो जाएगा। और आप लोग अगर बड़े साइज़ का ही रखना चाहते हैं, जैसे मैंने सिक्स मंथ के लिए बनाया तो मैंने इसका राउंड को कम किया है। अगर आप लोग नौ मंथ के बेबी के लिए रखना चाहते हैं तो फिर आप लोग सभी में आप लोगों को चेन में डालना है। तो देखिए जैसे मैंने फ्रंट साइड में आया, अब यहाँ पर क्या कर रही हूँ मैं एक डबल क्रोशिया छोड़कर दूसरे वाले डबल क्रोशिया में सिंगल क्रोशिया बना रही हूँ। तो आप लोगों को सभी में सिंगल क्रोशिया बनाकर बॉर्डर को कंप्लीट कर लेना है। इससे आप लोगों का बड़े साइज़ का ही रहेगा। तो मैं कम कर रही हूँ इसीलिए मैं एक छोड़कर दूसरे में बना रही हूँ। तो ऐसे ही पूरे राउंड में बना लेना है।
और उसके बाद डोरी किस तरीके से बनाना है वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। तो प्लीज़ अगर अभी तक आप लोग वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को क्लिक ज़रूर कर लीजिए। मैं आप लोगों के लिए ऐसी वीडियोस अपलोड करती रहूँगी। इस साइड में भी देखिए मैं दोनों जॉइंट के बीच में सिंगल क्रोशिया बना रही हूँ और पूरे राउंड में ऐसे ही बना लिया है। और पीछे की तरफ जहाँ से हम लोगों ने शुरुआत किया था वहाँ पर इसको डालेंगे क्रोशिया को और स्लिप स्टिच से इसको जॉइंट कर कर एक चेन बनाकर धागे को कट कर लेंगे और इसको खींचेंगे। अच्छी तरीके से नॉट लगाना है और हाथ से इस तरीके से एक बार सेट कर लेंगे। और देखिए ये बराबर हो चुका है। और जो एक्स्ट्रा ऊन है उसको क्रोशिया को ऐसे अंदर की तरफ डालेंगे और एक्स्ट्रा ऊन को अंदर की तरफ कर देंगे ताकि फिनिशिंग अच्छा दिखे इसका। आप लोग चाहे तो इसको सिंपल ऐसे भी रख सकते हैं। मैं यहाँ पर डोरी बांध रही हूँ, डोरी की वजह से इसका खूबसूरती भी बढ़ जाता है और इसका अगर लूज़ होता है बच्चे के पैर में तो फिर डोरी की वजह से हम लोग इसको फिट भी कर सकते हैं। क्योंकि देखिए जब वुलन का प्रोजेक्ट बनाते हैं तो हम लोग थोड़े बड़े साइज़ का ही बनाते हैं। तो फिर से हम लोगों को नॉट लगा लेना है और उसके बाद दो चेन बनाएंगे। दो चेन बनाने के बाद धागे को ऐसे खींचेंगे और फर्स्ट वाला जो चेन है वहाँ पर डालेंगे और इस तरीके से फंदे को निकालेंगे। पफ स्टिच बनाना है। दो बार निकाला, फिर क्रोशिया में फंदा लिया, फंदा निकाला तीन बार और फिर क्रोशिया में फंदा लिया, फंदा निकाला चार बार। ऐसे हम लोगों को चार बार फंदा निकाल लेना है और इसको बंद कर लेंगे। फिर सेम चेन में चार बार फंदा निकालेंगे और फिर से एक और पफ स्टिच बना लेंगे। अगर आप लोगों का ऊन थोड़ा सा पतला है तो आप लोग पाँच से छः बार भी फंदा इस तरीके से निकाल सकते हैं और सारे फंदे को बंद कर देंगे। दो पफ स्टिच बन चुका है, एक और पफ स्टिच इसी चेन में बना लेंगे। चार बार फंदा निकालेंगे और सारे फंदे को एक साथ में बंद कर लेंगे ऐसे। उसके बाद देखिए तीन पफ स्टिच बन चुका है। फिर तीन चेन बनाएंगे और इसी चेन में इस तरीके से स्लिप स्टिच करते हुए जॉइंट कर लेंगे और तो ये बीच में आ चुका है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, चेन बनाएंगे। यहाँ पर मैं इक्कीस बार चेन बना रही हूँ। बीस चेन मेरा डोरी का है, एक चेन मैं पफ स्टिच के लिए बना रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से अगर आप लोग बड़े साइज़ का डोरी बनाना चाहते हैं तो आप लोग तीस चेन भी बना सकते हैं। मैं सिंपल बीस चेन का बना रही हूँ। फिर से देखिए ये जो फर्स्ट वाला चेन है वहाँ पर हम लोगों को फिर से तीन पफ स्टिच बनाना है। फर्स्ट इक्कीसवीं वाला जो चेन है, चार बार फंदे को निकालेंगे और सारे फंदे को एक साथ में बंद कर लेंगे। देखिए सारे फंदे को एक साथ बंद किया, फिर क्रोशिया में फंदा लिया, फिर से यहीं पर एक और पफ स्टिच बनाएंगे। चार बार फंदा निकाल कर इसको बंद करेंगे, फिर से एक और पफ स्टिच बना लेंगे। मैं जो यहाँ पर बना रही हूँ ये शूज़, ये बेबी बॉय के लिए बना रही हूँ, आप लोग बेबी गर्ल के लिए भी बना सकते हैं। तो तीन चेन बनाने के बाद फिर से इसी में डालेंगे, स्लिप स्टिच कर कर जॉइंट करेंगे, एक चेन लेंगे और धागे को यहाँ से कट कर लेंगे। तो डोरी हम लोगों का बनकर कंप्लीट हो चुका है। इस तरीके का डोरी आप लोग बहुत सारे प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। जब बेबी ड्रेस वगैरह बनाते हैं उसमें भी यूज़ कर सकते हैं।
तो देखिए ये जो एक्स्ट्रा ऊन है उसको क्रोशिया से अंदर की तरफ ऐसे कर देंगे। अब इसको अटैच किस तरीके से करेंगे वो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए क्रोशिया से ही इसको डालना है। ये जो फर्स्ट वाला हम लोगों का हाफ डबल क्रोशिया का पैटर्न है उसको छोड़कर दूसरे वाले हाफ डबल क्रोशिया की इस वाले साइड में देखिए यहाँ पर इस वाले साइड में ऐसे नीचे की तरफ से इसको उठा लेना है ऊपर की तरफ, बस धीरे धीरे उठाना है ऐसे करते हुए, क्योंकि ये टाइट मोज़ा बनकर शूज़ बनकर तैयार हुआ है। अब दूसरे साइड से भी इसको देखिए नीचे की तरफ से ऐसे कर कर डालेंगे और इस वाले साइड से उठा लेंगे ऊपर की तरफ। देखिए इस तरीके से धीरे धीरे करते हुए इसको ऊपर की तरफ खींचेंगे। इससे हम लोगों का क्या होगा कि लूज़ अगर मोज़ा होगा तो आप लोग दो से तीन नॉट अच्छे तरीके से बांध देंगे तो टाइट हो जाएगा, बच्चे के पैर से गिरेगा नहीं। बड़े साइज़ का अगर आप लोगों को बनता है तो बड़े साइज़ लगता है तो, क्योंकि देखिए सभी बच्चे का पैर का साइज़ एक नहीं होता है, छोटा बड़ा होता है। तो इस तरीके से अगर आप लोग डोरी बांधेंगे तो डिज़ाइन भी बन जाएगा और फिटिंग भी अच्छा आएगा। देखिए इस तरीके से नॉट लगा देंगे तो ये इस तरीके से खींचने लगेगा तो फिट हो जाएगा पैर में। तो यहाँ पर देखिए दोनों शूज़ मेरा कंप्लीट है। आप लोगों को आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करना नहीं भूलिएगा। और अभी तक वीडियो को देखा है, चैनल पर न्यू है, सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe to my channel and press the bell icon. Thanks for watching.